हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK DEKHO BY DK में आप सभी का स्वागत है। PFMS portal पर अब हमें कुछ काम करना होगा क्योंकि गणवेश का पैसा हमारे एसएमसी के एसएन अकाउंट में डाल दिया गया है और हमें वेंडर को पेमेंट भी करना होगा, तो इसलिए हमें अपने PFMS portal पर लॉगिन करना पड़ेगा, डाटा ऑपरेटर पर भी और डाटा अप्रूवर पर भी और Admin ID पर भी। तो हमें क्या है कि PFMS portal पर हर छः महीने बाद हमें अपने तीनों आईडी की, यानी Admin ID की, Data Operator ID की और Data Approver ID की Email Id को और मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना होता है। तो आज हम आपको वेरीफाई करना सिखाएंगे कि कैसे आप तीनों आईडी के मोबाइल नंबर और Email Id को वेरीफाई करेंगे। कुछ टीचर्स हमारे ऐसे अपने आप लॉगिन कर लेते हैं और वेरीफाई कर लेते हैं Email ID मोबाइल नंबर को, लेकिन कुछ स्कूल्स का जो है वो हमारे हेड या फिर हमारे सहायक अध्यापक इस कार्य को नहीं करते हैं। उन्होंने किसी दूसरे कंप्यूटर वाले को काम दिया हुआ है और वो उनसे अपना कार्य करवाते हैं। तो आप उन्हें फ़ोन कर कर कहें कि आप भी हमारी Email ID मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर दें, क्योंकि हमें भी अब जा यूनिफॉर्म का पेमेंट करना होगा वेंडर को। तो चलिए चलते मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और दिखाते हैं आपको आप वेरीफाई कैसे करेंगे। बस दो या तीन मिनट का काम है, आप आसानी से कर देंगे इसको। चलिए हम चलते हैं गूगल की ओर और, ये गूगल को ढूंढ लेते हैं। क्लिक कर दिया हमने, ठीक है। और ये हम यहाँ सर्च कर लें गूगल पे, यहाँ PFMS, तो इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा चेंज हो गया है, आपको यहाँ लॉगिन करना कहीं नहीं दिखाई देगा। तो आप यहाँ जो तीन बड़ी लाइन है इन पर क्लिक करोगे और यहाँ देखिए, यहाँ आपको दिखाई दे जाएगा लॉगिन की टैब। आप यहाँ लॉगिन करेंगे, यहाँ यहाँ लॉगिन करने के बाद देखो यहाँ लिखा हुआ है 2024-25, ठीक है। तो यहाँ मैं यूज़र नेम में अपना डाटा अप्रूवर का आईडी और पासवर्ड डाल, कैप्चा डाल करके वर्ड वेरिफिकेशन करके लॉगिन कर लेता हूँ। मैं आपको सिखा रहा हूँ इस वीडियो में डाटा अप्रूवर का मोबाइल नंबर और Email ID को वेरीफाई करना, Admin ID के मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना, ठीक है। आप इसी प्रकार से इसी तरह से सभी डाटा ऑपरेटर की, डाटा अप्रूवर की और Admin ID के मोबाइल नंबर और Email ID को वेरीफाई कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ भर लेता हूँ। देखिए यहाँ मैंने डाल लिया डाटा अप्रूवर की आईडी और यहाँ पासवर्ड डाल दिया और ये मैंने वर्ड वेरिफिकेशन यहाँ डाल दिया और यहाँ लॉगिन वाली ब्राउन पट्टी पर क्लिक कर देते हैं।
यहाँ देखिए ऐसा लिखा आ गया है, आपके भी मोबाइल नंबर पर ऐसा लिखा आएगा। देखिए यहाँ मैं इसको थोड़ा वाइड कर, देखो यहाँ लिखा गया है your access to PFMS has been blocked as you have not verified your contact detail in last six month, please validate your email और mobile number to log in in PFMS। तो देखो यहाँ जो है पहले लिखा वेरीफाई मोबाइल नंबर, तो यहाँ मोबाइल नंबर के अंतिम तीन डिजिट दिए हुए हैं। यहाँ सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, फिर ओटीपी ले लेंगे, वेरीफाई ईमेल, और यहाँ ईमेल के सामने लिखा हुआ है सेंड ओटीपी, इस पर क्लिक करेंगे और ईमेल पर गया हुआ ओटीपी ले लेंगे। ठीक है, तो चलिए हम पहले ईमेल पर डाल देते हैं सेंड ओटीपी, यहाँ कर देते हैं। ये देखिए चला गया है, यहाँ लिखा गया है OTP send your registered email ID, कुछ इस प्रकार से ईमेल आईडी लिखी हुई है और यहाँ एंटर ओटीपी डालेंगे। ठीक है, चलिए मैं ओटीपी ले लेता हूँ। चलिए हम ओटीपी यहाँ डाल देते हैं और मैं यहाँ ओटीपी डाल रहा हूँ, यहाँ डाल दिया है और देखो यहाँ लिखा हुआ है वेरीफाई ओटीपी, यहाँ क्लिक कर देते हैं। अब देखो इसके सामने जो लिखा था यहाँ वेरीफाइड लिखा गया है, ये ग्रीन में देखें यहाँ वेरीफाइड लिखा गया है जो ईमेल के सामने लिखा हुआ था। ठीक है, अब हम चलते हैं मोबाइल नंबर की ओर। तो मोबाइल नंबर के सामने लिखा हुआ देखो सेंड ओटीपी, यहाँ भी हम क्लिक कर देंगे और देखें यहाँ भी लिखा गया है एंटर ओटीपी, और ओटीपी को हम ले लेते हैं। मैंने ओटीपी डाल दिया है और फिर देखो यहाँ लिखा है वेरीफाई ओटीपी और यहाँ क्लिक कर देते हैं। अब देखो दोनों के सामने ये ग्रीन में देखें यहाँ वेरीफाइड लिखा आ गया है। अब कुछ लोग यहाँ छोड़ देते हैं इसको कि हमने तो वेरीफाई कर दिया और जो है हम आगे इस पर लॉगिन कर लेंगे, लेकिन फिर उनके सामने यही लिखा जाता है सेंड ओटीपी, सेंड ओटीपी। तो आपको करना क्या है, जब यहाँ वेरीफाइड लिखा जाए तो आपको देखो यहाँ आ जाना है। ये देखो यहाँ, यहाँ सबमिट लिखा हुआ और कैंसिल लिखा हुआ है, तो आपको सबमिट पर क्लिक करना है। दोनों मोबाइल नंबर को वेरीफाइड करने के बाद, ओटीपी डालने के बाद और ईमेल आईडी पर ओटीपी लेने के वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ सबमिट बटन पर भी क्लिक करना पड़ेगा। ऐसे यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करने के बाद देखो जो है अपना पासवर्ड चेंज करने वाला ऑप्शन आपके सामने देखो आ जाएगा। ठीक है, आपको यहाँ अपना पासवर्ड चेंज करना पड़ेगा, पहले वाला पासवर्ड नहीं चलेगा। ठीक है, तो यहाँ हम पासवर्ड को चेंज कर लेते हैं। ऊपर देखो क्या लिखा हुआ है, करंट पासवर्ड, जो आपका अब का पासवर्ड है जिसे आपने लॉगिन किया था पहले, वो पासवर्ड आपको यहाँ डालना है। तो चलिए मैं डाल देता हूँ। फिर आपको जो नया पासवर्ड बनाना है वो न्यू पासवर्ड में और कंफर्म पासवर्ड में यहाँ डालेंगे। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ न्यू पासवर्ड डाल देता हूँ। ठीक है, अब यहाँ देखिए सेलेक्ट क्वेश्चन, हिंट क्वेश्चन, आप यहाँ क्लिक करेंगे ऐसे और यहाँ your favourite food, town, city where you born, your favourite teacher, name of your high school, your favourite pet. तो यहाँ फूड पे क्लिक कर लीजिए, आसान रहेगा। यहाँ डाल दीजिए आपको जो सबसे बढ़िया खाना लगता है। मैं यहाँ दाल डाल डाल दे रहा हूँ। न्यू आंसर, कंफर्म आंसर यहाँ दो बार लिख देंगे। कभी-कभी किसी के सामने ये ऑप्शन नहीं आता है और किसी के सामने ये ऑप्शन आ जाता है। किसी के सामने डायरेक्ट चेंज पासवर्ड का ऑप्शन आ जाता है, वहाँ क्वेश्चन नहीं पूछता हिंट वाला, ये हिंट क्वेश्चन दे रखा है। अब यहाँ देखो नीचे क्लिक करेंगे चेंज पासवर्ड, पासवर्ड चेंज हो गया है सक्सेसफुली। देखो लिखा गया है पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली और यहाँ ओके कर देंगे। ठीक है, तो हमारा डाटा अप्रूवर का पासवर्ड सेट हो गया है, यानी हमने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर दिया है। डाटा अप्रूवर का मैंने दिखाया आपको, आप ऐसे ही डाटा ऑपरेटर कर देंगे। चलिए मैं आप दिखाता हूँ आपको Admin आईडी का मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी कैसे वेरीफाई करेंगे। चलिए मैं डाल लेता हूँ यहाँ से अपनी Admin आईडी और उसका पासवर्ड। ठीक है, यहाँ मैंने डाल दिया Admin आईडी और उसका पासवर्ड, और ये हमने वर्ड वेरिफिकेशन यहाँ डाल दिया है और यहाँ लॉगिन वाली पट्टी पर क्लिक कर देते हैं। देखिए यहाँ भी लिखा गया है, कभी-कभी तो यहाँ वेरीफाई मोबाइल नंबर अकेला लिखा जाएगा, ठीक है, और कभी-कभी यहाँ दोनों ईमेल आईडी भी और मोबाइल नंबर भी लिखा आएगा, दोनों को वेरीफाई करना होता है। यहाँ कभी-कभी क्या होगा, किसी-किसी स्कूल को जब वो वेरीफाई करेंगे तो यहाँ मोबाइल नंबर भी और ईमेल आईडी भी लिखी मिलेगी आपको। यहाँ ईमेल आईडी आपको या तो बीआरसी की लिखी मिलेगी या, या फिर आपको डीपीओ की लिखी मिलेगी। अगर आपके यहाँ ईमेल आईडी बीआरसी या फिर डीपीओ की लिखी मिलती है तो आपको ये काम वर्किंग आवर्स में करना पड़ेगा, क्योंकि वर्किंग आवर्स में आपको डीपीओ फ़ोन करके संबंधित व्यक्ति से ओटीपी लेना पड़ेगा या फिर बीआरसी महोदय से वर्किंग आवर्स में ओटीपी लेना पड़ेगा। तो ये काम आप वर्किंग आवर्स में कर सकते हैं स्कूल टाइम में, ठीक है। तो यहाँ मुझे केवल जो है यहाँ दिखाई दे रहा है वेरीफाई मोबाइल नंबर, तो यहाँ मैं केवल मोबाइल नंबर कर रहा हूँ। आपके स्कूल में या आपके PFMS portal पर आईडी भी आ सकती है, ईमेल आईडी भी। तो चलिए मैं यहाँ Admin आईडी का मोबाइल नंबर को वेरीफाई करने के लिए सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखें यहाँ पहुँच गया है मोबाइल नंबर पर, इसको ले लेते हैं हम, ये हमने डाल दिया है और यहाँ वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, देखिए हो गया है। यहाँ भी देखो लिखा गया है वेरीफाइड, ठीक है।
तो यहाँ देखिए फिर आपको यहीं जो है यहाँ सबमिट पे बटन पे क्लिक करना पड़ेगा, ऐसे यहाँ सबमिट ऐसे करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आपके सामने ऑप्शन आएगा वही, देखिए यहाँ अब की बार यहाँ हिंट क्वेश्चन का ऑप्शन नहीं है। अब की बार आपको देखो क्या आएगा, सीधा करंट पासवर्ड और न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड, ठीक है। तो चलिए हम करंट पासवर्ड डाल देते। करंट पासवर्ड हमारा क्या था उसको डाल देते हैं, ठीक है। मैंने डाल दिया है current password, new password, confirm password, और यहाँ चेंज पासवर्ड पे क्लिक कर देते हैं। ये देखो लिखा गया है पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली। इस प्रकार से आपकी तीनों आईडी का पासवर्ड भी बदल गया है और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी हमारी वेरीफाई हो गई है। भले आपकी एडमिन आईडी हो, डाटा ऑपरेटर की आईडी हो, डाटा अप्रूवर की आईडी हो, इन सबको आपको वेरीफाई करना पड़ेगा, मोबाइल नंबर को भी और ईमेल आईडी को भी। पहले दो हज़ार तेईस में जो है हमने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई किया तीनों आईडी की, तो उसका तरीका अलग था। अब की बार तरीका चेंज कर दिया गया है और आसान भी बना दिया गया है। तो अब की बार आपको वेरीफाई करने में मोबाइल नंबर को ईमेल आईडी में ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। सभी को करना है, सभी को करना पड़ेगा, अन्यथा आप लॉगिन नहीं कर पाएंगे और आप गणवेश का पेमेंट नहीं कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।